साथियों, Krishi Vigyan में आप सबका स्वागत है। साथियों, Krishi Vigyan में आज हम समझेंगे sesamum phyllody के बारे में। sesamum phyllody में आज हम क्या जानेंगे? पहली बात तो सिम्टम देखेंगे, दूसरा ये कैसे ट्रांसमिट होता है और तीसरा मैनेजमेंट। चलिए शुरू करते हैं और समझते हैं इसके सिम्टम के बारे में। इस रोग के सिम्टम सबसे पहले आपको वीन क्लियरिंग के रूप में देखने को मिलेंगे, यानी जो इसकी वीन्स हैं वो सफ़ेद सफ़ेद हो जाएंगी। इस रोग का सबसे ज़्यादा अटैक फ्लावरिंग स्टेज पे होता है और इसमें फ्लोरल पार्ट जो हैं वो लीफी स्ट्रक्चर्स में परिवर्तित हो जाते हैं। ये जो फ्लोरल पार्ट्स यानी जो यहाँ पर फ्लावर हैं, ये फ्लावर इस प्रकार के लीफी स्ट्रक्चर्स में परिवर्तित हो जाते हैं। सीवियर कंडीशन में जो पूरा का पूरा पौधा है वो छोटी-छोटी पत्तियों के रूप में परिवर्तित हो जाता है और इस प्रकार से आपको दिखाई देगा। इसके अलावा इसमें shortening of internodes common feature है और इसके बाद ये क्या होता है, ये यहाँ से इसका जो ऊपर वाला हिस्सा है ये नीचे की ओर झुक जाता है। इंटरनोड के शॉर्टनिंग के वजह से क्या होता है, पत्तियां पास-पास आ जाती हैं और पत्तियां पास-पास आने से बुजी ग्रोथ आपको देखने को मिलेगी, जिसके वजह से इसकी स्ट्रक्चर विचेज ब्रूम लाइक आपको देखने को मिलेगी, यानी झाड़ी नुमा आपको इसकी स्ट्रक्चर देखने को मिलेगी। फ्लावर स्टेराइल ही रहते हैं, यानी उसमें कैपेबिलिटी नहीं होती है फूल से फल बनाने की। अगर फल बने भी तो उनकी सीड क्वालिटी बहुत बेकार होती है, जैसे यहाँ पर देख सकते हो, इसमें जो सीड बनेगा वो बहुत ही बेकार क्वालिटी का बनेगा। इसके ट्रांसमिशन की बात करें तो एक इंसेक्ट इसको ट्रांसमिट करता है जिसका नाम है ओरोसियस एल्बिकिंक्टस। ये leaf hopper होता है, आप यहाँ पर देख सकते हो। ये साहब sesamum phyllody को खूब धूमधाम से फैलाते हैं एक स्थान से दूसरे स्थान पे। अगर हम बात करें इसके मैनेजमेंट की, तो मैनेजमेंट में आप प्रयोग कर सकते हो monocrotophos thirty six S L at the rate of twenty five two hundred fifty M L पर एकड़ के हिसाब से। ये फास्किल और मोनोसिल नाम से आपको मार्केट में मिल सकता है। दूसरा क्विनालफास 25% ई सी, इसकी 800 एम एल मात्रा प्रति एकड़ के हिसाब से आपको प्रयोग करनी होगी। ये इकोलक्स और धानुलक्स, धानुका का धानुलक्स और सिंजेंटा का इकोलक्स, इस नाम से आपको मार्केट में मिल सकता है।
ऑक्सीडेमिटान मिथाइल 25% ईसी की 500 ml मात्रा प्रति एकड़ के हिसाब से आप प्रयोग कर सकते हैं सिसमम के लीफ हॉपर को रोकने के लिए, क्योंकि लीफ हॉपर को ही रोकने से सिसमम का phyllody रोग रुकता है। ऑक्सीडेमिटान मिथाइल आपको मेटासिस्टाक्स नाम से मिल सकता है। ये आप देख सकते हो जो फ्लावर है वो लीफी स्ट्रक्चर्स में परिवर्तित हो चुके हैं और यहाँ ये विचेज बरूम यानी झाड़ूनुमा स्ट्रक्चर बना लिया। ये है आपका लीफ हॉपर जो कि इसके sesamum phyllody को फैलाने का काम करता है। ये फूल है, ये फूल इस प्रकार की पत्तियों में परिवर्तित हो जाते हैं। अगर पोट फॉर्मेशन हुआ तो बहुत बेकार होगा और दाना भी अच्छा नहीं आएगा। साथियों, उम्मीद है आज का ये वीडियो आपको पसंद आया हो। कोई सुझाव हो तो हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। हमें दीजिए इजाज़त। Thank you, thank you very much.